Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
देवरिया कैश संकट से जूझ रहे शहर के करेंसी चेस्टों के लिए बृहस्पतिवार का दिन अच्छी खबर लेकर आया। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एसबीआई के करेंसी चेस्ट को 111 करोड़ रुपए की रकम उपलब्ध कराई है। देवरिया के करेंसी चेस्ट से मऊ और बलिया जिले की बैंक शाखाओं को कैश देने का निर्देश जारी हुआ है। साथ ही स्थानीय सेंट्रल बैंक और पीएनबी को दिया जाएगा। उधर कैश की आवक होने के बाद बंद चल रहे एसबीआई और अन्य बैंकों के ATM चलने से जरूरतमंदों ने कुछ राहत मिली। शहर में एसबीआई, सेंट्रल बैंक और पीएनबी के करेंसी चेस्ट हैं। करीब पंद्रह दिन पहले से बढ़ी मांग के बावजूद इन चेस्टों में कैश खत्म होने की कगार पर आ गया था। जिले के अधिकांश बैंक अपने रोज के जमा होने वाले रकम से बैंक शाखा चला रहे थे। बैंक प्रबंधकों की माने तो समस्या का मूल कारण बाजार से कैश का वापस बैंक में नहीं आना है, इसलिए कैश का संकट खड़ा हुआ। ग्रामीण क्षेत्र की शाखाओं में तो दस हजार से अधिक की रकम दी ही नहीं जा रही है। सेंट्रल बैंक मुख्य शाखा के प्रबंधक विवेक अग्रवाल ने बताया कि जिले में प्रतिदिन औसतन पाँच करोड़ की जरूरत होती है। इधर महीने भर में करेंसी चेस्ट को केवल दस करोड़ मिले हैं। जमा राशि कम होने से स्थिति खराब बनी है। ऐसे में देवरिया व कुशीनगर की कुल तिरसठ ब्रांचों को कैसे चला जाए, यह एक बड़ी समस्या है। आरबीआई को भेजी जाएगी और डिमांड। एसबीआई मुख्य शाखा के प्रबंधक पंकज कुमार ने बताया कि आरबीआई से कुछ कैश मिला है, यह मांग से कम है। प्रतिदिन की खपत करीब दो दशमलव पाँच करोड़ है। अभी जो कैश आया है उसे समीपवर्ती जिलों की शाखाओं को भी देना है। यह कैश खत्म होने पर फिर मांग भेजी जाएगी। कैश मिलने पर सारे ATM चलने लगेंगे। आंध्रा बैंक का ATM बन रहा सहारा। संकट के इस दौर में एचडीएफसी बैंक के साथ ही आंध्रा बैंक का ATM लोगों के लिए बड़ा सहारा बने हैं। आंध्रा बैंक के शाखा प्रबंधक अनंत कुमार ने बताया कि उनके यहाँ व्यापारियों के करंट अकाउंट ज्यादा हैं, इसलिए प्रतिदिन रकम जमा होने से पर्याप्त कैश आ जाता है। उनके यहाँ कैश की किल्लत उतनी नहीं है, इसलिए शहर के कुछ अन्य शाखाओं को भी कैश दिया जा रहा है। अब तो कार्ड से ही पेमेंट करने की मजबूरी। एचडीएफसी बैंक के ATM से कैश निकालने आए विनीत श्रीवास्तव ने बताया कि कई दिनों से चक्कर लगाने के बावजूद कैश नहीं मिल रहा था। दो घंटे कतार में खड़ा रहने पर कैश मिल पाया। डॉक्टर राकेश गुप्ता ने बताया कि सुबह के वक्त ही जिन बूथों पर कैश है वहां कतार लग जा रही है। रात में एक ATM पर जाकर इंतजार किया तो कुछ कैश मिल पाया। हालत यह हो गई कि जरूरत की चीजों के लिए भी कार्ड से पेमेंट करना पड़ रहा है। एक दवा कंपनी में एम आर जियाउल हक ने बताया कि इस तरह के हालात ने नोटबंदी की याद दिला दी है। कुछ जगहों के ATM को छोड़कर सारे ATM अब भी बंद चल रहे हैं। प्राइमरी स्कूल के शिक्षक विनोद गुप्ता ने बताया कि शादी के मौसम में कई जगहों पर न्योता देना है।
आने जाने का खर्च अलग। ससुराल में ही शादी पड़ी है तो कैश की जरूरत अभी ज्यादा है। कई ATM का चक्कर लगाने के बाद कैश मिल पाया। ATM में कैश नहीं मिलने से बढ़ी परेशानी। सलेमपुर नगर के अधिकांश ATM के शटर बंद हैं। जहां खुले हैं वहां कैश खत्म हो चुके हैं। इससे आम जनता की परेशानियां बढ़ गई हैं। घर में शादी पड़ने के कारण लोगों को खरीदारी करने में दिक्कत हो रही है। देवरिया के बाद नगर में सबसे ज्यादा ATM है। नगर में Bharatiya State Bank, PNB, Axis Bank, Canara Bank, HDFC, Bandhan Bank समेत करीब डेढ़ दर्जन ATM लगे हैं। एचडीएफसी बैंक पर कैश रहने के कारण लोगों की भीड़ ATM पर लग रही है। एसबीआई के सभी ATM का शटर गिरा हुआ है। बैंक परिसर में स्थित कैश डिपॉजिट व ATM पर तैनात गार्ड कुछ खास लोगों को अंदर से शटर गिराकर कैश उपलब्ध करा रहे हैं। पीएनबी का ATM का शटर खुला था, लेकिन कैश नहीं रहने से लोग खाली हाथ लौट गए। पीएनबी शाखा के अंदर रकम निकलने के लिए लोगों की लंबी कतार लगी थी। एसबीआई के शाखा प्रबंधक ने बताया कि एक दो दिन में ATM की स्थिति ठीक हो जाएगी। एचडीएफसी के प्रबंधक का कहना है कि उनके ATM में प्रतिदिन एक करोड़ कैश डाला जाता है।